हेलो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। तो जी आज की इस वीडियो में हम लोग 12th class का हिंदी का गद्य खंड के जो पहला चैप्टर है बातचीत, उसके लेखक के बारे में जानने वाले हैं, लेखक के बारे में पढ़ने वाले हैं। देखिए, किसी भी चैप्टर को पढ़ने से पहले लेखक के बारे में, उस चैप्टर के राइटर जो है उनके बारे में जानना एकदम ज़रूरी हो जाता है, ताकि जो चैप्टर है वो अच्छे से समझ में आए। तो इसलिए इस वीडियो में हम लोग गद्य खंड के जो बातचीत चैप्टर हैं, इन बातचीत, इनके जो लेखक हैं बालकृष्ण भट्ट, इस चैप्टर इनके बारे में पूरा जानेंगे ही, ठीक है। तो इस वीडियो में इसी चैप्टर के बारे में बात करने वाले हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो जी बातचीत लेखक जो है ना, बातचीत पाठ के लेखक कौन है? तो बातचीत पाठ के जो लेखक हैं वो बालकृष्ण भट्ट हैं। आप इसे कैसे याद रखिएगा? तो देखिए, बातचीत जो होता है ना, बातचीत का तरीका किसको सिखाया जाता है? तो बालक को सिखाया जाता है। बातचीत करने का तरीका बालक को सिखाया जाता है। तो बातचीत चैप्टर के लेखक कौन हो जाएंगे? बालकृष्ण भट्ट हो जाएंगे। अब इनका जन्म कब हुआ था? तो अब इनका जो जन्म हुआ था वो 23 जून 1844 में हुआ था। जो बालकृष्ण भट्ट हैं, इनका जन्म कब हुआ था? तो इनका जन्म 23 जून 1844 में हुआ था। अब देखिए, जो जन्म लेता है वो मरता जरूर है। तो इनका निधन यानी कि इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो 20 जुलाई 1914 ईस्वी को इनकी मृत्यु हुई थी। इनकी मृत्यु कब हुई थी? 20 जुलाई 1914 ईस्वी को। अब इनका निवास स्थान क्या है? तो इनका निवास स्थान जो है इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, यानी कि ये कहाँ के रहने वाले थे? तो ये इलाहाबाद उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे। कौन इलाहाबाद उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे? तो बालकृष्ण भट्ट, ठीक है। बालकृष्ण भट्ट जो है वो उत्तर प्रदेश इलाहाबाद शहर है और उत्तर प्रदेश जो है इस शहर का राजधानी है, मतलब कि इलाहाबाद जो है उत्तर प्रदेश में पड़ता है, तो इलाहाबाद उत्तर प्रदेश सीधा बोला जाता है, इनका निवास स्थान है। अब इनकी माता के क्या नाम है? तो इनकी माता का नाम पार्वती देवी है और इनके पिताजी का नाम बेनी प्रसाद भट्ट है, जो एक व्यापारी थे। पेशे से क्या थे वो? एक व्यापारी थे। बालकृष्ण भट्ट के पिताजी, क्वेश्चन में भी आता है कि बालकृष्ण भट्ट के पिताजी क्या थे? तो व्यापारी थे। इनका नाम क्या था? तो बेनी प्रसाद भट्ट था। किसका नाम बेनी प्रसाद भट्ट था? तो बालकृष्ण भट्ट के पिताजी का नाम, ठीक है। इतना तो इनके मतलब कि इनके बारे में तो आप समझ गए। अब इनके द्वारा लिखी गई कुछ कविताएं, नाटक, उपन्यास जो है इसके बारे में जानते हैं, यानी कि इनकी रचना के बारे में हम लोग जान लेते हैं। रचना से भी बहुत सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसलिए ये भी वीवीआई हो जाता है। तो चलिए इनकी रचना के बारे में जानते हैं, इनके द्वारा लिखा गया रचना, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने उपन्यास लिखा था। उपन्यास में कौन कौन से लिखे हैं जी? तो रहस्य कथा, नूतन ब्रह्मचारी, सौ आजान एक सुजान, गुप्त वैरी, और क्या लिखे हैं जी? तो ये लिखे थे रसालत यात्रा, रसालत यात्रा भी इन्होंने लिखा है, ईटीसी यानी कि और अधिक जो है उपन्यास इन्होंने लिखा है, लेकिन जो सबसे मुख्य है यही है, यही चार पांच जो है ये सबसे मुख्य है जो पूछे जाते हैं। जैसे पूछ देगा आपका रहस्य कथा बालकृष्ण भट्ट की क्या है, तो आप वहाँ पर ऑप्शन में दिया रहेगा कहानी है, नाटक है, उपन्यास है, तो आप क्या मारिएगा, या कविता है तो आप क्या मारिएगा, उपन्यास मारिएगा। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पर अभी याद कर ले रहे हैं, ठीक है। और ये भी कहानी में या सॉरी आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ देगा कि बालकृष्ण भट्ट के द्वारा लिखा गया कौन सा चैप्टर क्या है। जैसे कि ये बातचीत क्या है, बालकृष्ण भट्ट द्वारा लिखा गया बातचीत चैप्टर क्या है, तो ये एक निबंध है, ललित निबंध है, ठीक है। तो ये भी एक क्वेश्चन में बनता है। अब इनके नाटक, अब इनके नाटक देख लेते हैं। इनके नाटक, इनके द्वारा नाटक जो लिखा गया है वो पद्मावती है, वेणी संहारा है, उसके बाद किराता जूनियर है, किराता जूनियर है, उसके बाद शिशुपाल वध है, ईटीसी यानी कि और अधिक इन्होंने नाटक लिखे हैं, लेकिन जो मुख्य है यही चार पांच है, ठीक है। तो नाटक इनके, अब इनके कुछ मुख्य बातें जानते हैं जो अधिक से अधिक मतलब कि वीवीआई हो सकते हैं या पूछे जाते हैं, लेकिन ये मुख्य बातें हैं तो ये उतना पूछे नहीं जाते हैं, लेकिन तब भी मुख्य का मतलब होता है इनके बारे में जानकारी रहना चाहिए आपको। जैसे इन्होंने हजार के आसपास निबंध लिखा है, ये क्वेश्चन कभी पूछा नहीं गया है, लेकिन इसके बारे में आपको जानकारी रहना चाहिए, क्या पता कभी पूछ दे तो आपको पता रहेगा, तो आपका एक नंबर ऐसे ही मिल जाएगा, ठीक है। तो इन्होंने हजार के आसपास क्या लिखा है, तो निबंध लिखा है, ठीक है। और भारतेंदु हरिश्चंद्र के, भारतेंदु हरिश्चंद्र के प्रेरणा से इन्होंने 1877 में हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका जो है संपादन प्रतिपादन किया था, जिसे इन्होंने 33 वर्ष तक चलाया था। किसके प्रेरणा से इन्होंने 1877 ईस्वी में हिंदी नामक मासिक हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका का प्रतिपादन किया था? तो भारत भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु हरिश्चंद्र के जैसे कि प्रेरणा नहीं होते, मोटिवेशन किया थी, मोटिवेट किए थे कि तुम एक पत्रिका स्टार्ट करो, तुम एक मासिक पत्रिका स्टार्ट करो जिसका नाम तुम रख देना हिंदी प्रदीप। और इन्होंने 1877 ईस्वी में इसे आरंभ यानी कि इसको लॉन्च कर दिया, यानी कि इसको चला दिया। किसको? तो हिंदी प्रदीप नामक पत्रिका को, जो एक मासिक पत्रिका है, ठीक है, और जिसे इन्होंने 33 वर्ष तक चलाया था, यानी कि रेगुलर कंटिन्यू किया था, 33 वर्ष तक इन्होंने कंटिन्यू किया था, इस पत्रिका को प्रतिपादन किया था, यानी कि चलाया गया था, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और पसंद आया होगा तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सॉरी इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।